नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। लोकसभा चुनावों से पहले विधायकों के दल बदल देखने को यहां मिल रहे हैं। इसी बीच आपको बता दें कि बिहार में आरजेडी के विधायक यहां पर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए, तो यहां पर कांग्रेस के दो विधायक भी भाजपा का दामन थामते नजर आए। जहां तेजस्वी यादव अपनी पार्टी को मजबूत करने के लिए, अपने गठबंधन को मजबूत करने के लिए लगातार जनविश्वास यात्रा कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ यहां विधायक जो है यहां दामन छोड़ते नजर आ रहे हैं। इन्हीं विधायकों में से एक है sangeeta, जो कि यहां पर काफी ज्यादा चर्चा में है। आखिरकार क्यों, ये भी आपको बता दें कि तेजस्वी से लेकर राहुल गांधी तक तो यहां पर तीन विधायकों ने झटका दे दिया है। आखिरकार इन विधायकों ने झटका क्यों दिया? बिहार में कांग्रेस के दो, आरजेडी के एक विधायक ने एनडीए में जाने पर सियासी घमासान यहां पर शुरू हुआ था। इस टूट के बाद तेजस्वी यादव की जनविश्वास यात्रा पर भी सवाल उठने लगे थे। साथ ही साथ आपको बता दें कि यहां पर जिसमें से सिद्धार्थ सौरभ के साथ यहां पर मुरारी गौतम का भी नाम आया और फिर sangeeta kumari का भी नाम आ रहा है। बता दें कि sangeeta kumari ने 2020 में आरजेडी की टिकट पर बिहार की मोहनिया सीट से दर्ज की थी। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के निरंजन राम को बारह हजार चौवन वोट से हराया था। 2008 में रांची विश्वविद्यालय से स्नातकोत्तर, 2009 में नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय से डोल्टनगंज से बीएड की डिग्री यहां पर ली है। लेकिन sangeeta kumari को लेकर चर्चा ये तेज है कि जिस तरीके से यहां पर आपने देखा कि 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट था बिहार का और यहां पर आरजेडी खेमे के तीन विधायक अचानक से जो है जेडीयू के खेमे में जाकर बैठ जाते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर देखा ये गया है कि sangeeta kumari ने जो है कहीं ना कहीं दामन तो यहाँ एनडीए का थाम लिया, यानी कि भारतीय जनता पार्टी का, लेकिन सुर अभी भी वो यहाँ पर आरजेडी के ही गाती नजर आ रही। क्या sangeeta kumari वापसी करने के बारे में यहाँ सोच सकती है या नहीं, हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।